हेलो दोस्तों, ragpedia पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, हम लोग पिछले क्लास में डाइस पढ़ रहे थे। डाइस का आज लास्ट क्लास हो जाएगा। आज मिक्स टाइप जितने भी लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन होंगे दो चार, उसको देखेंगे और डाइस को आज ख़त्म करेंगे। उससे पहले देखिए, कल टेलीग्राम पर एक क्वेश्चन आया हुआ था सुमित सागर जी का। कॉपी पर उन्होंने क्वेश्चन बना करके भेजा हुआ था, लेकिन हालांकि ये क्वेश्चन मुझे देखा हुआ लगा तो मैंने बुक पलटाया तो U P S C C set दो हज़ार तेरह का ये क्वेश्चन है। यही वाला क्वेश्चन उन्होंने कॉपी पे भेजा था, शायद उन्हें किसी ने भेजा होगा या उनका खुद का क्वेश्चन होगा। चलिए इसको ज़रा देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन करेंगे और आज इसको ख़त्म कर देंगे डाइस को। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। एक घन के फलकों पर एक दो तीन चार पाँच और छः के छः अंक चिन्हित किए गए हैं। घन के तीन दृश्य नीचे दर्शाए गए हैं, एक छः चार, एक दो तीन और तीन पाँच छः। ठीक है, नीचे दिए गए घन पर क्रमशः ए और बी चिन्हित दो फलकों पर संभावित अंक क्या हो सकते हैं। देखिए, ए और बी यहाँ पर दिया हुआ है, आपसे बस इतना ही पूछ रहा है कि बता दीजिए आप यहाँ पर क्या क्या हो सकता है। ठीक है, चलिए अब क्या क्या हो सकता है तो सबसे पहले देख लेते हैं। तो कुछ भी सबसे पहले तो हमें इसमें निकालना होगा कौन किसके अपोजिट है, स्पेशली पाँच के, क्योंकि जो पाँच के अपोजिट होगा वो यहाँ पर नहीं हो सकता है। सबसे पहले हम लोग को पाँच दिख रहा है तो पाँच के अपोजिट निकालने की कोशिश करते हैं। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, इन दो फिगर में कंपेयर करते हैं तो पहले फिगर से आप देखिएगा तीन दो एक, ठीक है, वन कॉमन ट्रिक लगा रहे हैं, यहाँ भी थ्री कॉमन है और यहाँ भी थ्री कॉमन है, वन कॉमन ट्रिक लगा रहे हैं। तो क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो थ्री फिर टू फिर वन, ठीक है, और यहाँ पर उसी तरह से थ्री फिर सिक्स फिर फाइव, तो थ्री सिक्स और फाइव, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ पता चल गया हम लोगों को कि वन का अपोजिट फाइव है, ठीक है, फाइव और वन क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। इस तरह क्वेश्चन शायद मैंने एक कराया भी था शायद, चलिए ठीक है जो भी हो। देखिए तो फाइव के अपोजिट अब वन हो गया, तो इतना तो कंफर्म हो गया कि अगर वन जो है अगर फाइव के अपोजिट है तो वो किसी भी हाल में फाइव के पड़ोसी में नहीं आ सकता है। वन क्योंकि अपोजिट हो गया तो वो अब फाइव के कभी भी समीप में नहीं आ सकता है, पड़ोसी नहीं आ सकता है, सटा हुआ नहीं हो सकता। ये तीनों एक ही लैंग्वेज है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आप देखेंगे, ये क्वेश्चन ऑप्शन बेस्ड है। यहाँ पर अगर आप ऑप्शन पे ध्यान देंगे तो यहाँ आप देखिए कि एक है इसमें एक नहीं हो सकता है, इसमें भी एक है एक नहीं हो सकता है, इसमें भी एक है एक नहीं हो सकता है। तो U P S C C set का क्वेश्चन कितने आसानी से बन गया आप देख सकते हैं। यहाँ पर आंसर हो जाएगा दो और तीन, एक जगह पर दो और यहाँ पर तीन, ठीक है। तो इस तरह से ये सवाल हमारा बन जाएगा।
ठीक है, कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ हम लोगों ने देख लिया कि फाइव के अपोजिट क्या होगा। देखिए सीधी सी बात है, अगर कोई भी एक डाइस है, ठीक है, इसमें अगर कुछ भी यहाँ पे फाइव लिख दिए तो यहाँ और यहाँ कुछ भी आ सकता है, लेकिन वो कभी नहीं आ सकता है जो कि फाइव के अपोजिट होगा। ठीक है, विपरीत कभी पड़ोसी नहीं हो सकता है और पड़ोसी कभी विपरीत नहीं हो सकता है। ठीक है, चलिए समझ गए होंगे आप लोग। ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने बनाया भी था शायद। चलिए लैंग्वेज बेस्ड कुछ क्वेश्चन देखते हैं अब हम लोग। देखिए लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन की तरह एक ये भी मिक्स टाइप का क्वेश्चन है जो कि आपको प्रिज्म पे पूछा जाता है। ठीक है, छह सतहों वाली एक प्रिज्म की पार्श्व सतहों को बैंगनी, नीले, हरे, पीले, नारंगी, फलाना चिलाना ढकाना रंगों से रंगा गया है। ठीक है, छह रंग है टोटल, उससे रंगा गया है इसको। इसकी दो स्थितियां नीचे दर्शाई गई हैं। ठीक है, एक स्थिति ये है, एक स्थिति ये है, ये दो स्थितियां नीचे दर्शाई गई है और इस पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ठीक है, ये क्योंकि नीचे जगह नहीं था इसलिए मैंने इसे भी ऊपर लिख दिया है। यदि प्रिज्म को निम्न प्रकार से रखा जाए तो लाल रंग की निकटवर्ती फलक पर कौन कौन से रंग होंगे। तो आपसे सिर्फ इसमें यही पूछ रहा है, ये जो यहाँ पे लाल है, चलिए इसको लाल से ही करते हैं, ये जो यहाँ पर लाल वाला है इसके अगल बगल में कौन सा पार्श्व सतह होगा, किस रंग का सतह होगा। ठीक है, देखो देखिए पासा में क्या होता है ना, पासा में आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे सभी जगह पे पासा में होता है। लेकिन कभी भी आप प्रिज्म देखे होंगे तो प्रिज्म में क्या होता है ना, छः इस तरह से होता है। देखिए जैसे ये है ना, ये इस तरह से छः होता है, यहाँ पे एक, फिर यहाँ दो, फिर यहाँ तीन, फिर यहाँ चार, फिर यहाँ पाँच, इस तरह से छः। तो ये एक दूसरे के तरफ ही होता है, इसमें ऊपर नीचे दाएं बाएं कुछ नहीं होगा, इसमें सिर्फ गोल के तरह ही होगा। ठीक है, तो जो भी होगा इसमें एक सर्कल में एक राउंड में ही होगा। ठीक है, पहले आपको ये बात समझना है कि ये थोड़ा सा पासा से थोड़ा सा अलग है। तो अलग कैसे है, अब यहाँ पर एक बात और समझिए आप, बॉक्स कहाँ चल गया, चलिए वी जी बी, ठीक है, वी से वॉयलेट है, जी से ग्रीन है, बी से ब्लू है। ठीक है, एक बात बताइए आप, एक तो यहाँ पे होगा हमारा, एक यहाँ है, एक यहाँ है, ये तीन भी कहीं ना कहीं पीछे छुपा हुआ है जो हमें दिख नहीं रहा है, लेकिन वो कहीं ना कहीं तो होगा। वहाँ पे कौन कौन होगा, जो इन तीनों के अलावा है वो वहाँ पर होगा। ठीक है, दूसरे फिगर में आते हैं, देखिए तीन तो दिख रहा है, ऑरेंज, येलो, ब्लू, तो जो भी तीन होगा वो यहाँ पर होगा, जो भी तीन होगा वो पीछे की तरफ होगा इसके, जो हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप बोलिएगा निश्चित रूप से, क्योंकि छः फेस है टोटल। प्रिज्म की टोटल कितने सर, आप देख सकते हैं, एक में जो है भी है यहाँ पे, एक में भी है, एक में जी है यहाँ पे, एक में बी है। तो इसी तरह से कुछ यहाँ भी होगा, कुछ यहाँ भी होगा और कुछ यहाँ भी होगा। ठीक है, इसी तरह से होगा। तो यहाँ पर हमें एक साधारण सा बात समझना है कि यहाँ पर भी बी है, और यहाँ पर भी बी है, अर्थात ब्लू। अब अगर दोनों जगह पर ब्लू है, यहाँ पर बी के बगल में जो है वाई है, ठीक है, बी के बगल में यहाँ पर क्या है, वाई है, वाई के बगल में क्या है, ओ है, अर्थात ऑरेंज। लेकिन यहाँ पर बी के बगल में क्या है, यहाँ पर बी के बगल में जी है, फिर जी के बगल में भी है। अब एक बात बताइए, बी के बगल में एक तरफ तो जी है, वो जी आपको दिख रहा है, तो आप कहिएगा नहीं दिख रहा है, तो या तो इस फिगर से इस फिगर को कंप्लीट कर लेते हैं, या तो इस वाले फिगर से इस वाले फिगर को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। दोनों तरह से इसको सवाल बनाया जा सकता है। तो हम लोग वन की मदद से टू को भर रहे हैं, ठीक है। तो एक बात बताइए अब आप, यहाँ पर बी हो गया, बी के बगल में क्या क्या है, आप बोलिएगा जी और भी भी है, तो आपको कोई डाउट है कि इस बी के बगल में यहाँ पर जी होगा? आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहाँ पर कि इस बी के बगल में ये जी होगा, इस बी के बगल में जी होगा। क्यों होगा? क्योंकि बी के बगल में हम लोग देख रहे हैं कि वाई यहाँ पर है, तो ए बी के कोई भी फेस होगा, कोई भी सरफेस कुछ भी होगा, जैसे मान लीजिए यही एक है, मान लीजिए कुछ भी हाथ ही मान लीजिए मेरा, ये तीन फिंगर है, अगर यहाँ पर बी वाला बीच में है मेरा, इसी तरह का सरफेस है, ये बी है, एक तरफ इसके अब वाई है और एक तरफ जी है, तो ये हर जगह पर होगा ना, ऐसा थोड़ी होगा कि प्रिज्म को क्योंकि घुमा करके ही तो हमें दिखाया जा रहा है ना, तो ये हर जगह पर होगा, ऐसा नहीं होगा कि किसी एक जगह पर होगा और किसी एक जगह पर नहीं होगा। तो जब ये हर जगह पर होगा तो बी के बगल में जी है, तो इस बी के बगल में जी इधर ही हो सकता है, क्योंकि इधर तो वाई दिखाया गया है, तो इसका मतलब है कि इस बी के इस तरफ जी है, क्योंकि हमारे पहले वाले फिगर में बी के बगल में जी है। अब आप कहेंगे तो जी के बगल में भी भी तो है, तो जी के बगल में भी भी होना चाहिए, तो इधर होगा या इधर होगा, तो आप कहिएगा इधर तो हो नहीं सकता है क्योंकि इधर तो यहाँ पर बी है, तो भी हमारा इस तरफ ही हो सकता है, भी हमारा इस तरफ ही हो सकता है। अब आप से एक बात पूछते हैं, जब एक दो तीन चार पाँच ठो भरा ही गया, एक ओ ऑरेंज हो गया, येलो हो गया, ब्लू हो गया, ग्रीन हो गया, वायलेट हो गया, ठीक है, तो अब बचा क्या, बैगनी भी हो गया, तो फिर आप कहेंगे रेड बच गया, तो रेड जाहिर सी बात है जो बच गया उसी वाले सरफेस पे होगा, और इसी रेड को यहाँ पर दिखाया गया है और आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि इस रेड के अगल बगल में कौन होगा, तो जो भी रेड के यहाँ पर अगल बगल में है वही तो यहाँ भी होगा, ऐसा थोड़ी है यहाँ बदल जाएगा। तो जब यहाँ पर भी वही होगा तो हम आराम से कह सकते हैं कि ये वाला जो ऑरेंज भाई साहब और ये वाला जो वायलेट भाई साहब हैं रेड से घिरे हुए रहेंगे, ठीक है। तो रेड के बगल में कौन सा कौन सा हो जाएगा, भी और ओ, तो हमारा आंसर हो जाएगा भी और ओ, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था, हालांकि एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन आया हुआ है, तो अच्छे से समझ लीजिएगा, वापस देख लीजिएगा अगर दिक्कत हो तो। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चार मानक पासा जमीन पर फेंके जाते हैं, ऊपरी सतहों पर क्रमशः चार, तीन, एक और पाँच दिखाएं, तो बताएं कि जमीन पर छूने वाली सतहों पर संख्याओं का योग क्या होगा। ठीक है, चार मानक पासा जमीन पर फेंके जाते हैं, ऊपरी सतहों पर क्रमशः चार, तीन, एक और पाँच दिखाएं, तो बताएं कि जमीन पर छूने वाली सतहों पर संख्याओं का योग क्या होगा। ठीक है, देखिए आप एक बात बताइए, आप मानक पासा क्या होता है, पहले ही क्लास में बताए हुए थे, इसमें कुछ है ही नहीं, बस आपको मानक पासा का परिभाषा समझना है और इसमें और कुछ नहीं है। तो मानक पासा का परिभाषा क्या था कि इसके विपरीत सतह जो होते हैं वो जोड़ करके सात होते हैं। जैसे एक के विपरीत छः है, छः होगा, दो के विपरीत पाँच होगा, तीन के विपरीत चार होगा, और इसके अलावा मानक पासा में कुछ भी संभव नहीं है। जब संभव नहीं है तो ये अब क्या बोला जा रहा है कि चार पासा को एक साथ फेंका जा रहा है। तो इस तरह से जैसे मान लीजिए ये एक पासा हो गया, पासा वन, फिर एक पासा हो जाएगा इस तरह से पासा टू, ठीक है, फिर तीसरा वाला पासा आएगा इसी तरह से, समझ लीजिए बस इसी तरह से। तो पहले वाले में बोल रहा है कि ऊपर में चार है। अब एक बात बताइए, अगर किसी भी पासा के ऊपर में अगर चार है, बॉक्स मिल गया, ठीक है। अब एक बात बताइए, ऊपर में अगर आपको चार दिख रहा है, ये मानक पासा है, तो आप बताइए नीचे क्या होगा। जाहिर सी बात है दोनों जोड़ करके सात होता है तो नीचे सात होना है, सीधी सी बात है। अगर ऊपर चार है तो अगर ये मानक पासा है तो नीचे तीन होगा, ऊपर एक है तो नीचे छः होगा, ऊपर दो है तो नीचे पाँच होगा, ऊपर चार है तो नीचे तीन होगा, और ऊपर दो है तो नीचे पाँच होगा। अर्थात जोड़ करके हमेशा सात आएगा, ठीक है, जोड़ करके क्या होगा, हमेशा सात आएगा। तो ये यही पूछ रहा है कि चार तीन एक पाँच जो ऊपर में आया है, चार तीन एक, इसी तरह से एक और यहाँ पे बन जाएगा तो पाँच, तो इसके नीचे क्या होगा। तो हमको तो पता ही है, ये अगर ऊपर में चार है तो ये नीचे में तीन देगा, ये अगर तीन है तो नीचे में चार देगा, ये अगर एक है तो नीचे में छः देगा, ये अगर पाँच है तो नीचे में इसके दो होगा। तो इसको जोड़ लीजिए, तीन प्लस चार प्लस छः प्लस दो, तीन जोड़ चार सात, सात छः तेरह, तेरह दो पंद्रह, यही आंसर हो जाएगा पंद्रह। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। सिंपल सा था, क्योंकि यहाँ पे मानक पासा दिया हुआ है इसलिए हम लोग इस सवाल को बना सकते हैं, अन्यथा हम लोग इस सवाल को नहीं बना पाते। चलिए आगे देखते हैं। जमीन पर चार मानक पासा फेंके जाते हैं, इन चार पासाओं के ऊपरी सतहों पर संख्याओं का कुल योग तेरह है, तो बताएं कि जमीन पर छूने वाली सतहों पर संख्याओं का कुल योग कितना होगा। देखिए सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पर हमें बताया नहीं गया है। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या किया गया है, बताया नहीं गया है।
चलिए पहले चार फिगर बना ही लेते हैं। अब देखिए पिछले क्वेश्चन में क्या था कि हमें पता था यहाँ पे चार है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे पाँच है। ये पिछले क्वेश्चन में हमें पता था, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें यह दिया नहीं गया कि ऊपर में क्या है। बस सिर्फ इतना बता दिया है कि इन सबको अगर जोड़ेंगे ना, ये ऊपर वाले को, यहाँ पे क्या है ऊपर में हमें नहीं पता है, ऊपर में क्या है हमें नहीं पता है, लेकिन अगर इन सबको जोड़ेंगे तो क्या आना क्या आ रहा है, तेरह आ रहा है। अब एक बात बताइए आप, तो इसको सवाल को कैसे बनाइएगा? तो यहाँ पे डाटा पर्याप्त आंसर होना चाहिए, ऐसा नहीं है। देखिए अब भी सवाल बनाया जा सकता है। कैसे बनाया जा सकता है? क्योंकि हमें ये पता है कि ये जो ऊपर में कुछ भी होगा हमें नहीं पता है, एक दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है हमें नहीं पता है, यहाँ पे क्या है हमें नहीं पता है। लेकिन क्या आपको इतना नहीं पता है कि ये सब जोड़ के कितना होगा? तो आप बोलेगा हाँ ये तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ये सब जोड़ के कितना हो रहा है? तो आप बोलेगा ये सब जोड़ करके क्वेश्चन में दिया हुआ है तेरह है। ठीक है, अब हमको एक और बात बताइए, इसके नीचे वाले सतह पे जो भी होगा, सबके नीचे वाले सतह पे, ठीक है, यही आपसे पूछ रहा है, नीचे वाले सतह पर क्या होगा ये चारों। तो आप बोलिएगा ये ही तो नहीं पता है, यही तो निकालना है, यही निकालना है हमें। अब आप एक बात और बताइए, अगर हम सिर्फ पहले वाले पासा में पूछे, मान लीजिए हम एक पासा यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है, ये मानक पासा है क्योंकि क्वेश्चन में मानक पासा की बात हो रही है, तो अभी हम लोग मानक पासा समझ रहे हैं। अब सिर्फ हमको इतना बताइए, ऊपर में क्या है हमको नहीं मालूम है, लेकिन अगर आपसे हम इतना पूछ दे कि इस ऊपर में क्या है और नीचे में क्या है, इन दोनों को जोड़ा जाए तो कितना होगा? आप कहिएगा बहुत आसान सी बात है, विपरीत सतह है, साथ ही होगा, मानक पासा है, कोई दिक्कत है आपको? पासा अगर ये मानक है तो ये यहाँ पर अगर एक है तो कंफर्म है कि पीछे छः होगा, क्योंकि दोनों जोड़ करके सात होता है। अगर आगे में यहाँ पे तीन है तो कंफर्म है कि पीछे चार होगा, तो दोनों जोड़ करके कितना होगा? तो आप कहिएगा ये हमेशा सात होते हैं। अच्छा, तो यहाँ पे सात होते हैं ये हमेशा। तो अब यहाँ से आप एक बात समझिए, जब ये हमेशा सात होते हैं तो क्या हम यहाँ पर नहीं कह सकते हैं कि यहाँ भी जोड़ करके सात होगा? आप कहिएगा बिल्कुल, ऊपर नीचे जोड़ के सात होगा, यहाँ भी सात होगा और यहाँ भी सात होगा और यहाँ भी सात होगा, तो सात चौके कितना हो गया? तो आप कहिएगा ऊपर और नीचे जोड़ करके अट्ठाईस हो गया। अब एक सिंपल सा, तो अब तो बच्चा भी बता देगा कि अगर ऊपर वाला जोड़ करके तेरह हो गया और ऊपर नीचे टोटल जोड़ करके अट्ठाईस हो गया तो नीचे वाला कितना होगा? आप बोलिएगा अट्ठाईस में से तेरह घटा देंगे, ठीक है, अट्ठाईस में से तेरह घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा पंद्रह। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा हमारा पंद्रह। तो आंसर निकाला जा सकता है क्योंकि हमें ये पता है कि ये टोटल कितना होगा, तो ये टोटल अट्ठाईस होगा और अगर ऊपर में तेरह है तो नीचे टोटल जोड़ के पंद्रह होगा। अलग अलग कर लिए हम लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
यदि एक संख्या दो चार और छः से सटा हुआ है तो कौन सा कथन सत्य है? देखिए इसके लिए कल दो पंच लाइन लिखाए थे आपको। विपरीत कभी पड़ोसी नहीं होगा, पड़ोसी विपरीत नहीं होगा, ये पहला लाइन लिखाए थे। दूसरा लाइन लिखाए थे, दो सतह एक साथ नहीं छिप सकते हैं, दो विपरीत सतह एक साथ नहीं छिप सकते हैं। अगर दो सतह एक साथ छिपा हुआ है तो इसका मतलब वो विपरीत नहीं है बल्कि वो पड़ोसी है। अब यहाँ पर देखिए एक संख्या जो है दो चार और छः से सटा हुआ है, तो एक के अपोजिट क्या क्या होगा? तो आप कहिएगा या तो तीन होगा या तो पाँच होगा, क्योंकि बाकी तो सटा हुआ है। और तीन और पाँच कभी भी, क्योंकि यहाँ पे छुपा हुआ है, तो तीन और पाँच कभी भी एक दूसरे का विपरीत नहीं हो सकता है। तीन और पाँच एक दूसरे का विपरीत कभी भी नहीं हो सकता है। तीन और पाँच हमेशा क्या होगा? पड़ोसी होगा। ठीक है, ये तो हमेशा समझ लीजिए, ये डायरेक्ट एकदम क्वेश्चन और आंसर इसी पे बन जाता है, उसी पे ऑप्शन बनाया ही जाता है। <clears throat> देखिए पहला क्वेश्चन क्या है ऑप्शन, दो छः के विपरीत है। हमें नहीं पता है दो छः के विपरीत है या नहीं, ऐसा कोई डेटा हमें दिया नहीं गया, हो सकता है हो भी हो सकता है नहीं भी हो, क्योंकि हमें ऐसा कोई डेटा यहाँ पे दिया हुआ नहीं है। एक तीन से सटा हुआ है, नहीं पता है हमें एक तीन से सटा हुआ है कि नहीं, हो सकता है सटा हुआ हो, अगर पाँच विपरीत हो जाएगा तो तीन से सट जाएगा, लेकिन हम कंफर्म नहीं है, जब तक कंफर्म नहीं है सही होगा नहीं। तीन पाँच के समीप है, बिल्कुल तीन पाँच के समीप है, यही तो फर्स्ट लाइन में ही समझाए थे कि एक के विपरीत अगर तीन हो गया, ठीक है, या तो एक के विपरीत पाँच होगा, इसी दो में से कुछ हो सकता है, क्योंकि पहले ही बता दिया गया है कि दो चार छः तो सटा हुआ है, तो बच गया तीन और पाँच, और तीन और पाँच जो बचा हुआ है तो इन्हीं दोनों में से कोई एक का विपरीत होगा। अगर पाँच विपरीत हो गया तब भी पाँच तीन से सटेगा, क्योंकि पाँच के विपरीत सिर्फ एक ही है जो नहीं सटेगा उससे। तीन विपरीत हो गया तब भी तीन पाँच से सटेगा, क्योंकि तीन के विपरीत एक होगा। तो इन दोनों में से कुछ भी हो आंसर, तीन और पाँच हमेशा ही केस में हमारे सटे हुए रहेंगे, ये पड़ोसी रहेंगे। पहला दिन भी आप लोगों को समझाए हुए थे, अगर इस तरह से कोई फिगर दिया हुआ है, यहाँ पे एक दो तीन देख लिए हम लोग, तो इसका मतलब कंफर्म है कि चार पाँच छः सटा हुआ है। जो नहीं दिख रहा है वो सटा हुआ है, छिपा हुआ हमेशा सटा हुआ है, सीधी सी बात है। ठीक है, चलिए तीन पाँच के विपरीत है, संभव ही नहीं है तीन पाँच के विपरीत, तीन और पाँच के कोई भी एक के विपरीत एक होना है, हो ही नहीं सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक पाँच के विपरीत है, क्वेश्चन में दे दिया गया है, एक पाँच के विपरीत है, दो तीन के विपरीत है, और क्या दिया हुआ है, और कुछ नहीं दिया हुआ है, तो जो बच गया वही तो होगा एक दूसरे का। क्या बच गया, दो तीन चार, चार बच गया, छः बच गया, तो चार छः के विपरीत हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, चार छः के विपरीत हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ पे चार छः समीप बता रहा है वो तो वैसे कर, इसको काट दीजिए, इसको काट दीजिए, अरे अरे ना ना, mistake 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 mistake, question कुछ और बोल रहा है। चार तीन और छः के समीप है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि चार विपरीत है छः के। चार क्या है हमारा, छः के विपरीत है, जो विपरीत है ऊपर उसी कैसे हो जाएगा। बोल रहा है चार छः के समीप है, बिल्कुल नहीं हो सकता, ये विपरीत है। दो जो है हमारा वो चार और छः के समीप है, ठीक है, हो सकता है, हो क्या सकता है, होना ही है, क्योंकि दो के विपरीत कौन है, दो के विपरीत तीन है, दो के विपरीत कौन है, तीन है। तो इसके अलावा दो के सारे जो होंगे वो समीप में होंगे, सटे हुए होंगे। इसके बाद क्या है, चार जो है पाँच और छः के समीप है, संभव ही नहीं है, चार के अपोजिट जो है छः है, जो अपोजिट है वो कभी समीप नहीं होगा, सटा हुआ नहीं होगा। इसके बाद क्या है, छः तीन और चार के समीप है, बिल्कुल ये भी गलत है, छः क्योंकि चार का अपोजिट है तो एक दूसरे सटा हुआ होगा नहीं, दो चार और छः के समीप है, यही लाइन हो जाएगा। देखिए सारा डिस्कस यहाँ पे इसीलिए कर दे रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में कभी कभार एग्जाम में कूट करके दे देता है इनमें से कौन कौन सा सही है, तो वहाँ पे आंसर इस तरह से भी दे सकता है, ए और बी सही है, बी और सी सही है, ए बी सी सही है, इनमें से कोई सही नहीं है, इसलिए सारा डील कर दे रहे हैं। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।